हेलो दोस्तों, कैसे हो? स्वागत है आप सभी का हमारे SK Electric World YouTube channel में। तो दोस्तों मेरे पास ये कुछ जो है यूनिवर्सल PCB है स्प्लिट एसी की, और ये है हमारे window AC की। दोस्तों इसमें जो है आपको मैंने पहले एक PCB पर बताया था, जो कि ये फ्रंट लोड की PCB थी, हमने इसको रिपेयर करना चाहा था बट इसमें फॉल्ट था। वो फॉल्ट आपको मैंने वीडियो में बता दिया था, आप जाके हमारे चैनल पे वीडियो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। इसमें ये हमारी टी डी ए दो सौ तिरासी IC लगी हुई है, और ये टी डी ए दो सौ IC तिरासी क्या काम करती है मैंने आपको बताया था। और प्लस टी डी ए दो सौ तिरासी की जगह दो हज़ार चार हज़ार, दो हज़ार चार, ULN2004 या तीन IC लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते, ये भी मैंने सब उस वीडियो में बताया था। बट दोस्तों जो ULN2003 IC है वो हमारी इस PCB में जो है मोस्टली जो यूज होती है 2003 2004 इस PCB में यूज होती है, जो कि हमारे window AC की PCB होती है। ये बिल्कुल दोस्तों ब्रांड न्यू PCB थी, और जब इसे मैंने लगाई ये कस्टमर के घर दो दिन चली, उसके बाद नहीं चली। तो इसमें ऐसा क्या फॉल्ट था वो भी हम ट्रेस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अब इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं दोस्तों, इसके अंदर जो ULN2003 या 4 IC लगी हुई है वो कैसे वर्क करती है और उसका सिग्नल कितना आता है, आउटपुट कितना देती है, वो आज सारा हम इस वीडियो में कंप्लीटली जो है चेक करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे, वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों आ, आ, ये हमारी जो है यूनिवर्सल PCB है, मेरी नज़र में जो है सबसे बेस्ट PCB है। दोस्तों थोड़ी लाइट जो है आंखों में लग रही है, इसे मैं थोड़ा ढक लेता। तो दोस्तों मेरी नज़र में जो है ये PCB सबसे बेस्ट है और मैं इन्हें ही यूज करता हूँ जब भी अपने एसी में लगाता हूँ, रेंट के एसी में लगाता हूँ या फिर मैं इसे किसी कस्टमर के लगाता हूँ, तो ये ही मैं हर बार PCB लगाता हूँ। बहुत बढ़िया रिजल्ट है इसका दोस्तों, इनके बारे में हम बाद में बात करेंगे। और सबसे पहले हम आते हैं इस PCB पे। इसके अंदर जो है नॉर्मल वही है, अगर आपने लगाई है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो इसके बारे में समझ लेते हैं। ये हमारा टाइमर का है, प्लस ये हमारा टेम्परेचर अप एंड डाउन का है, ये स्लीप मोड का है, ये स्विंग का है हमारा, और ये फैन स्पीड कम ज़्यादा के लिए है। ये क्विक स्टार्ट जो है हमारा टर्बो मोड जो होता है नॉर्मल एसी में वो है, ये पावर ऑन ऑफ के लिए। इसके साथ ये रिमोट आता है। तो दोस्तों मैं इस PCB से सबसे ज़्यादा अपसेट क्यों हूँ, मुझे ये बुरी क्यों लगती है दोस्तों, इसका रीज़न एक है, ये है, ये जब मैंने कस्टमर के घर लगाई तो दोस्तों दो ही दिन चली, दो दिन के बाद ये बंद हो रही, चल रही, बंद हो रही, चल रही। इसके एक रीज़न है दोस्तों, आपने <clears throat> PCB यहाँ देखी होंगी, मैं चलो इस PCB से बात कर लेता हूँ। ये हमारी एक PCB है इंडोर की, इन्वर्टर एसी की। इसमें देखो कंपोनेंट बहुत लगे हुए हैं, और पावर सेक्शन में जो है इसकी सप्लाई में डायोड लगा रखे हैं, और यहाँ पे सेवन एट जीरो फाइव लगा हुआ है, आगे काफ़ी एस एम डी कंपोनेंट लगे हुए हैं। तो बट जो हमारी नॉर्मल यूनिवर्सल पीसीबी जो होती हैं, थोड़ी आज मेरी आवाज़ भी चेंज है दोस्तों, थोड़ा मेरा गला ख़राब है। तो इनमें जो कंपोनेंट होते हैं बहुत कम होते हैं दोस्तों, मैं एक बार दिखा देता हूँ। ये देख लीजिए आप, ये नॉन इन्वर्टर की पीसीबी है, देख सकते हैं इसमें क्या कंपोनेंट है। एक S M P S transformer, capacitor इधर है, दो इधर है, ये कपलर है फीडबैक के लिए, और क्या इसमें कुछ नहीं है। ये चार दो चार चीज़ें लगा के जो है यूनिवर्सल पीसीबी बना दी। मतलब कामयाब तो हैं, बट इन्हें अगर हम लगा दें, ये एस एम पी एस वाली तो कामयाब है नहीं, इसके जगह दूसरी एक पीसीबी आती है वो कामयाब है हंड्रेड परसेंट, उसमें फॉल्ट नहीं आएगा, लिख के ले लो। रही बात इसकी, चलो इसे हम जो है खोल लेते हैं। इसे खोलने के लिए हमें यहाँ से नट खोलने पड़ा। और दोस्तों मैं आपको पहले एक बात बता देता हूँ, ये खोलने से पहले पीसीबी देख लो, बिल्कुल अनटच है, थिम्बल जो बिल्कुल नए पड़े हुए हैं और इस पर कोई स्क्रैच भी नहीं है। और ये पीसीबी मैं फर्स्ट टाइम खोल रहा हूँ आपके पास, ठीक है। ये नहीं कि मैंने पहले खोल के इसको चेक कर लिया ना, ऐसा कुछ नहीं है। इसे मैं खोल लेता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों स्क्रू खुल चुके हैं इसके, ठीक है। तो इसे ओपन करते हैं, ओपन हो गई है। तो देख लो यार, विंडो की पीसीबी है यूनिवर्सल, और देखने को इसमें कुछ नहीं है, बस दो चार ही चीज़ें हैं जो है बस इसके अंदर, बस खास क्वालिटी नहीं होती इनके अंदर। अगर थोड़ा इसका जो है पावर सेक्शन में और थोड़ा अब देख लो यार इसके अंदर है क्या, आप सोचो ज़रा एक बार, मुझे कमेंट करके बताना इस पीसीबी में है क्या ऐसा, मुझे बता दो आप, बताओ। चार रिले लगा दिए हैं, एक आईसी, ये बज रही है और क्या, बस ऐसा क्या बोले यार, बस कुछ बोलने के भी लायक नहीं है हम। इसलिए जो थोड़ा इन पीसीबी से मन जो हट जाता है। इसमें क्या आता है, थोड़ी सी भी अगर हमारी कहीं से वीकनेस हो जाती है ये, या पल्स पकड़ लेती है कहीं से, तो ये काम करना शुरू कर देती है। इसलिए थोड़ा मुझे इन पीसीबियों को बुरा लगता है। तो मैं इसमें एक सबसे बड़ी बात दिखाऊं, ये रही हमारी वो IC U L N U L N दो हज़ार तीन IC, देख लीजिए। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, जूम नहीं हो रहा दोस्तों क्योंकि ब्राइटनेस जो है यहाँ की बहुत ज़्यादा है लाइट की। अगर आपको थोड़ा सा दिखाई दे रहा हो, और जो दोस्त हमारे काम करते हैं उन्हें तो पता है, थोड़ा मैं इधर हो जाता हूँ तो देखते हैं अगर जूम हो पाता है तो। तो दोस्तों नहीं, जूम नहीं हो रहा है, और लेंस से देख लेते हैं एक बार दिखता है तो। तो बहुत बड़े बड़े नंबर हैं, बाकी दिखाई नहीं दे रहा, कमाल है, हद हो गई है यार कैमरे की। लाइट बंद करके देखते हैं एक बार।
अब दिखाई दे जाए शायद। यार पता नहीं कैमरा क्यों ब्लर कर रहा है, गिरेगा क्या यार। इसको ऐसे लगा के देखते हैं। ये देखिए ULN2003 IC है और इस IC का जो है ये इसे यूज में क्यों लेते हैं, सबसे बड़ी बात ये है कि इसे ही यूज में क्यों लेते हैं और ये ऐसा इसके अंदर क्या होता है। ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा है दोस्तों यहाँ की, थोड़ा ब्लर कर जाता है फ़ोन हमारा जो है हर चीज़ को, तो इसे ही क्यों यूज करते हैं। चलो हम इसे पलट लेते हैं। और देखिए ये केबल लगी हुई है, इसके सारे वायर यहाँ लगे हुए हैं और वायर के बाद आते हैं हम यहाँ, ठीक है। तो यहाँ आने के बाद देखेंगे तो इनकी सबकी जो है इनपुट जो है यहाँ सीधी डायरेक्ट गई है। यार ब्लर हो रहा है, चलो थोड़ा वेट करो, मैं इसको ब्लर सेट कर लेता हूँ। अब कुछ हद तक जो है ठीक दिख रहा है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे ये सारे वायर यहाँ पे शोल्डिंग किए हुए हैं, जो कि हमारा <clears throat> IC से सिग्नल आ रहा है, ठीक है। ये हमारा IC से सिग्नल आ रहा है सारा। यार साफ दिखने में प्रॉब्लम हो रही है दोस्तों, कमेंट करके दोस्तों जरूर बताना कि आप लोगों को साफ, साफ दिखाई दे रहा है या नहीं दिखाई दे रहा। तो देखिएगा यहाँ से सारी जो है हमारा जो सिग्नल है, जो हमारे लो वोल्टेज होते हैं यहाँ से आते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये, ये देखिए यहाँ से सारे जो हैं ये लो वोल्टेज हमारे इस IC में आ रहे हैं, ठीक है, जिसे हम स्विचिंग वोल्ट भी बोलते हैं। और ये ही वोल्ट जो है आगे जो है हमारे, ये देख सकते हैं हमारे आउट होकर के ये IC ही जो है हमारी, ये देखेंगे यहाँ पे क्या लगा हुआ है, ये देखो ये रिले लगी हुई है। तो ये जो है चारों रिलो को जो कंट्रोल कर रही है, चार रिले तो ये और पांचवी ये जो हमारे कंप्रेसर के लिए, ये उसे कंट्रोल कर रही है। ये देख लो। अब इसमें कौन सा कंपोनेंट किस चीज़ के लिए है वो भी मैं बता देता हूँ। ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर बना हुआ है चार डायोड का, ये देख लो, ये ब्रिज रेक्टिफायर बना हुआ है चार डायोड का, ये कैपेसिटर इन्हीं के लिए लगा हुआ है, ठीक है। और ये हमारा 7805 लगा हुआ है, ये देख लो, ये रहा। और ये इसके लिए कैपेसिटर है और ये PF भी इसी के लिए है, ठीक है। और ये हमारा बजर है। और अगर मैं आपको दिखाऊं पीछे की तरफ से तो ये PCB है भाई। और अगर मैं इसका सर्किट बनाऊं तो बहुत आसान है, अगर चाहूं तो मैं इसे बना सकता हूं, बट हमें प्रॉब्लम किस चीज़ की आती है, जो कि यहाँ पे मेन प्रोग्रामिंग IC लगी हुई है यहाँ पे, वो हमारे पास नहीं होगी, बस बाकी जो है <coughs> सब कुछ होगा। बनाना मुश्किल नहीं है सर्किट डिजाइन करना इसका।
और बस ये यहाँ से जो है सिग्नल हमारे आते हैं, आईसी को जाते हैं और आईसी जो है आउटपुट। इसमें होता क्या है, मैं यही समझाने के लिए आपको जो है मैंने आज ये पीसीबी खोली है। इसमें होता क्या है, यहाँ से लो वोल्टेज आते हैं हमारे सिग्नल, कुछ वोल्ट होते हैं डीसी, वो यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों क्या करते हैं वो, इस आईसी को हमारे को 12 वोल्ट मिल रहे होते हैं, ठीक है। इस आईसी को हमारे 12 वोल्ट मिल रहे होते हैं। जब 12 वोल्ट मिल रहे होते हैं तो ये आईसी करती क्या है, जब यहाँ से बाई चांस सोचो एक नंबर पे हमारा सिग्नल आया, इस आईसी के यहाँ पे एक पे एक सिग्नल आया, यहाँ पे सिग्नल आ गया, ठीक है, ये यहाँ पे, और यहाँ से इसने सिग्नल आउट करा, इसका ये सिग्नल आउट तो नहीं है, ये है सेकंड नंबर वाला सिग्नल, ये इसने सिग्नल आया, या हम स्विचिंग वोल्ट बोलेंगे, स्विचिंग वोल्ट आए, तो इस आईसी के अंदर रिले टाइप का एक सिस्टम बना हुआ है, ट्रिगर है, सर्किट है, वो क्या करेगा, इस रिले के अंदर 12 वोल्ट चल रहे हैं। अगर ये 12 वोल्ट पॉजिटिव आउट करती होगी तो पॉजिटिव करेगी, अगर ये नेगेटिव करती होगी तो नेगेटिव करेगी। तो क्या होगा, यहाँ से ट्रिगर वोल्ट है, चाहे एक वोल्ट आओ, दो आओ, तीन आओ, पाँच आओ, या हमारे आधे वोल्ट आओ, तो ये अगर ये 12 वोल्ट पे आईसी ऑपरेट होने वाली है तो ये 12 वोल्ट आउटपुट देगी पॉजिटिव, अगर ये नेगेटिव आउट करती है तो नेगेटिव देगी। तो इसको हम चेक कर लेते हैं, ये नेगेटिव देती है पॉजिटिव देती है। तो ये हमारी रिले का जो है, ये देखिए यहाँ पे पॉइंट है, एक मिनट, रिले का पॉइंट एक तो ये रहा और दूसरा ये रहा, ये हमारा पॉइंट गया। देखो यहाँ से एक चीज़ दिखाता हूँ आपको मैं, ये रिले लगी है पीछे की तरफ, ये रही, ठीक है। अब इस रिले को अगर मैं बात करूँ, ये वाला पॉइंट, अब ये हम ट्रेस करके जाएंगे, यहाँ पे आ गए, ठीक है। और यहाँ पे हमारा ये ब्रिज लगा हुआ है और कैपेसिटर भी है। तो हम डायोड को देख लेते हैं, यहाँ क्या साइड है डायोड की, यहाँ पे पॉजिटिव है, देख लो, ठीक है। तो ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव डायरेक्ट जो इस रिले को मिल रही है, और ULN2003 जो क्या कर रही है वो नेगेटिव आउट दे रही है इसको, ये देखो नेगेटिव आउट दे रही है। इस कंडीशन में होता क्या है, जब ये नेगेटिव आउट करती हैं, मोस्टली जो हमारे सर्किट होते हैं दोस्तों वो नेगेटिव आउट पे वर्क करते हैं। इसका रीजन एक क्या होता है, पॉजिटिव आउट भी हम करवा सकते हैं, ठीक है। उसका रीजन ये रहता है नेगेटिव आउट करने का, अगर हम नेगेटिव के थ्रू सारा सर्किट डिजाइन करेंगे कि नेगेटिव वोल्ट डायरेक्ट किसी को मिलते रहे और पॉजिटिव हमारी या तो आईसी के थ्रू या ट्रांजिस्टर के थ्रू आउट हो और तब चले, ऐसा नहीं होता दोस्तों, क्योंकि इसके अंदर कई कंडीशन होती हैं सर्किट के अंदर, कई ऐसे सेंसिटिव सर्किट होते हैं ट्रिगर वाले कि अगर उसे नेगेटिव कहीं से भी मिल गई तो उसे ट्रिगर कर देते हैं।
इसीलिए जो है इन सर्किट को ऐसा डिजाइन नहीं किया जाता कि वो नेगेटिव ट्रिगर से चलें, ये पॉजिटिव ट्रिगर से चलते हैं, आउटपुट नेगेटिव देते हैं। ठीक है, अगर हम इसे नेगेटिव ट्रिगर से करें, अगर यहाँ मॉइस्चर बना, नमी आई, हाथ लगा, तो इसे नेगेटिव मिली कहीं प्रिंट से, तो वो सर्किट काम करना शुरू कर देगा। तो इसीलिए क्या होता है कि इनको पॉजिटिव ट्रिगर दिया जाता है और नेगेटिव आउट करवाई जाती है। समझ गए आप? तो ये नेगेटिव आउट करते हैं, नेगेटिव आउट करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, सीधा सर्किट चलेगा। अगर यही, अगर यहाँ से पॉजिटिव आउट करते हैं, यहाँ से ये रहा, अगर यहाँ से नेगेटिव ट्रिगर आता और पॉजिटिव आउट होता, अगर यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस बनती, डस्ट लगती, तो देखो ये कितने साथ साथ प्रिंट है। अगर यहाँ पे कोई डस्ट हो जाती, कुछ वगैरह वगैरह हो जाता, तो ये आईसी ऑटोमेटिकली स्विच करनी लग जाती, हमारी फैन मोटर चलती, कभी कंप्रेसर बंद होता, स्पीड अप डाउन होती, तो ये फॉल्ट क्रिएट हो जाते हैं। इसीलिए यहाँ पे जो क्या होता है, हमारे पॉजिटिव वोल्ट ट्रिगर देती है, और हमारा माइक्रो कंट्रोलर भी जो है यहाँ पे जो लगा हुआ है इसके अंदर, वो पॉजिटिव ट्रिगर देता है आईसी को, और ये नेगेटिव आउट करती है आईसी हमारी। ठीक है दोस्तों, तो I hope आप लोगों को समझ में आई होगी वीडियो। अभी जो है इसका हम प्रैक्टिकल करने वाले हैं और देखने वाले हैं ये क्या नेगेटिव लेती है और क्या पॉजिटिव आउटपुट करती है। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके डिस्प्ले का जो जैक लगा लेते हैं, क्योंकि हमारे यहीं से वोल्टेज ट्रिगर होने हैं और जो हमारे स्विचिंग वोल्ट आएंगे इसी के थ्रू आएंगे, क्योंकि मेन आईसी जो है इसी के अंदर इंस्टॉल किया गया है। ये तो खाली एक डिब्बा है स्विच करने के लिए, ये तो एक समझ लो स्विचिंग के लिए एक सिस्टम है। इसको हम और कम्पैक्ट कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, एसएमडी लगा के इसे हम बिल्कुल छोटा बना सकते हैं। ठीक है, ये यहाँ पे लगा दिया हमने जैक इसका, क्योंकि हम फैन स्पीड यहाँ से कम ज़्यादा करेंगे तभी तो जो है ये से मोड को चेंज करेगा। तो सबसे पहले हम जो है इसे उल्टा कर लेंगे और आप देखेंगे ये इस साइड जो है आईसी का कटा हुआ भाग है, तो इसकी इस साइड से हमारी एक नंबर पिन होगी और यहाँ पे जो लास्ट पिन होगी वो या हमारी नेगेटिव है या पॉजिटिव है, और इस साइड की भी लास्ट हमारी नेगेटिव है पॉजिटिव है, वो हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे यहाँ पे कितने वोल्टेज आ रहे हैं। तो इसको पलट के रख देते हैं यहाँ पे और फिर जो है इसका चेकिंग का प्रोसीजर। तो चलिए मैं इसे सप्लाई दे देता हूँ। यहाँ पे हम न्यूट्रल देंगे, अभी तो चेकिंग का टाइम है, कुछ मर्जी दे दो, बाद की दिक्कत होती है जब हम PCB को इंस्टॉल करते हैं। एक बार हम इसे सीरीज में लगाते हैं तो ऑन हो गई है, देख सकते हैं। इसे हम बंद करते हैं, पहले इसे पूरा स्टेबल करके यहाँ रख देते हैं ताकि हमें चेकिंग के टाइम प्रॉब्लम ना आए। तो इन थिम्बलों को जो है थोड़ा टेढ़ा करके लगाएंगे।
तो वीडियो पूरा देखना दोस्तों, आपके काम आने का ही है। बीच में अगर लंबा वीडियो सोच के चले जाओगे तो भाई मैं कुछ नहीं कह सकता कि आप लोग कुछ समझ पाएंगे, उस चीज़ के लिए सॉरी। तो चलिए अभी स्टार्ट कर लेते हैं और मल्टीमीटर को भी यहाँ ले आते हैं <coughs> यहाँ पे। तो मैं पीसीबी को ऑन कर लेता हूँ पहले तो। देखिए ऑन हो गई है और मैं इसे डीसी वोल्ट पे लगाता हूँ मीटर को। सबसे पहले हम इस आईसी पे वोल्टेज चेक करेंगे कि ये आईसी कितने वोल्ट पे ऑपरेट हो रही है। तो यहाँ पे सत्रह वोल्ट आ रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा वोल्ट है इस आईसी के लिए, ठीक है। ये बारह से पंद्रह, बारह वोल्ट पे जो ये सर्किट डिज़ाइन है, ये बारह वोल्ट पे सर्किट डिज़ाइन है, ठीक है। तो अभी हम जो है यहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव चेक करेंगे कैपेसिटर पे। तो यहाँ सत्रह वोल्ट दिखा रहा है, हम इसे पलट लेंगे, ठीक है। अभी हम ट्रैक को चेक करेंगे, ये देखिए। तो अभी हम ट्रैक को चेक करेंगे। तो दोस्तों जो रिले पे मैंने नेगेटिव बताया था, ये देखिए यहाँ पे नेगेटिव, और एक्चुअल में ये क्या है दोस्तों, ये पॉजिटिव है। ये देखिए यहाँ से आया चल के, और ये ट्रैक देखिए यहाँ पे अगर मैं चेक करूँ तो देखिए ये पॉजिटिव है, ठीक है। अगर मैं इसे पलट के लगाता हूँ, ये देखिए यहाँ पे देख लो, तो ये देखो यहाँ पे नेगेटिव का निशान आ जाता है इधर। मैं मीटर को थोड़ा इधर कर लेता हूँ, ये देखिए, ये देख लो, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा जो है ये वाली साइड यहाँ पे पॉजिटिव है। तो पॉजिटिव जो हमारी रिले को डायरेक्ट मिल रहा है और जो है नेगेटिव ये स्विच करवा रहा है, ठीक है। हाँ सॉरी, मैंने पॉजिटिव ही आपको बोला था, चलो मैं गलत हो सकता हूँ, कोई बात नहीं। तो इसे हम अब हम जो है यहाँ पे पॉजिटिव पे रखेंगे और आउट चेक करेंगे कि हमारा किस चैनल पे जो है आउट आ रही है वोल्टेज। यहाँ पे नहीं है और यहाँ पे भी नहीं है। अभी जो है हमारे कंप्रेसर की रिले ऑन हुई है, उस पर चेक कर लेते हैं हम। तो ये हमारा कंप्रेसर की रिले का जो है प्रिंट है, यहाँ से गया और ये यहाँ पे आया पॉजिटिव डायरेक्ट है और ये हमारा ये रहा। तो यहाँ पे जो हमारे वोल्टेज आने चाहिए, चौदह वोल्ट। अगर हम यहाँ चेक करेंगे तो कोई वोल्ट नहीं है। तो पॉजिटिव जो है हमारे डायरेक्ट जा रहे हैं सभी को, ये नेगेटिव आउट कर रहा है, तो यहाँ पे हम नेगेटिव पे लगाएंगे और यहाँ पॉजिटिव से चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे चौदह वोल्ट आ रहे हैं। तो अब यहाँ कैपेसिटर पे हम चेक करेंगे कि ये यहाँ कितने वोल्ट हैं। तो देखो पंद्रह वोल्ट है, जो कि ज़्यादा है इस पीसीबी के लिए। और इस आईसी को भी ये इसी री-, यही रीज़न होगा कि ये पीसीबी भी बार बार बंद हो रही थी, ठीक है। तो ये नेगेटिव वोल्ट आउट कर दिए इसने, यहाँ से हम पॉजिटिव पर रख के देखेंगे, ठीक है। अगर मैं यहाँ से इसे ऑफ कर देता हूँ, ये देखो बंद कर दिया, और यहीं पे मैं रख रहा हूँ तो यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है, ठीक है दोस्तों, समझ गए। अगर मैं इस प्रिंट को ट्रेस करता हुआ चलूँ, थोड़ा ब्लर हो गया मुझे लग रहा है, लाइटिंग जो है लग रही होगी थोड़ी सी, आपको प्रॉब्लम कर रही होगी लाइट, तो लाइट थोड़ा प्रॉब्लम कर रही है क्योंकि यहाँ थोड़ा ना दिक्कत है। चलो प्रिंट आपको समझ में आ रहे होंगे, नहीं आए तो हमें कमेंट करके दोस्तों ज़रूर बताएं। तो ये हमारा पॉजिटिव है, और पॉजिटिव से जो है हम जो हमारा ये देखिए हमारी कंप्रेसर के लिए था ये वाला पॉइंट प्रिंट जो है, ठीक है, ये देखिए ये यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है। अगर मैं इसके सामने वाली पिन चेक करूँ, ये देखिए यहाँ पे जो है ये हमारे जो है ये पॉजिटिव वोल्ट जो है हमारे नेगेटिव आ रहे हैं, और सॉरी पॉजिटिव आ रहे हैं, तो मैं इसे नेगेटिव पे रखूँगा, ये इसका नेगेटिव है, तो यहाँ कोई वोल्ट नहीं है। अभी इसे मैं ऑन करता हूँ। अभी जो जैसे मैंने इसे ऑन किया, एक रिले की आवाज़ आई है जो कि मेरी फ़ैन मोटर के लिए होती है, तो वो हम फ़ैन मोटर के लिए चेक करेंगे कि कहाँ पे आउटपुट आई है, कौन सी रिले पे आई है, पहले वो चेक कर लेते हैं। ये हमारी पहली रिले, दूसरी, तीसरी और ये चौथी। अब देखेंगे इस रिले पे जो है हमारे सोलह वोल्ट आ गए हैं, ठीक है, इस रिले पे। अब इसका हम ट्रैक लेके चलेंगे पीछे, ये देखिए ये आया ट्रैक यहाँ पे, तो यहाँ सोलह वोल्ट है। अगर मैं इसी ट्रैक के पीछे इसको चेंज करता हूँ नेगेटिव पे, और अगर हम पॉजिटिव इसके सामने वाले पॉइंट पे चेक करते हैं तो कितने ट्रिगर के वोल्ट आ रहे हैं। तो देखिए दोस्तों पाँच वोल्ट जो है इसके ट्रिगर के लिए आ रहे हैं, जो कि स्विच करवा रही है। अगर मैं इसे बंद करूँ तो ये पाँच वोल्ट हमारे जाने चाहिए। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारे पाँच वोल्ट चले गए, और इसके सामने का जो प्रिंट है ये रहा। और यहाँ पे भी ए, इसको मैं चेंज करता हूँ क्योंकि हमें पॉजिटिव पे लगाना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है। अगर मैं इसे जैसे ही ऑन करूँगा, ओ यार एक बार मैं इसे ऑन कर लेता हूँ, तो इसका प्रिंट पकड़ते हैं हम पहले, तो मैं भूल गया प्रिंट कौन सा था, ये रहा, ये रहा, यहाँ पे 16 वोल्ट और इसके सामने जो है 5 वोल्ट। समझ गए आप दोस्तों? ये इसका था, हाँ ये प्रोब यहाँ से चेंज करनी पड़ेगी क्योंकि ये पॉजिटिव वोल्ट आउट करेगा ना सिग्नल के लिए, तो सिग्नल के लिए तो पॉजिटिव वोल्ट चेक करने पड़ेंगे ना मैं। तो यहाँ पे और ये रहा इसका पॉइंट, तो ये देख लो 5 वोल्ट आ रहा है। तो इसी प्रकार दोस्तों क्या होता है, जब हमारा, मैं इसे एक बार बंद कर देता हूँ, मैं फ़ोन को भी उतार लेता हूँ। इसी प्रकार दोस्तों हमारा हर पीसीबी में सर्किट काम करता है, कोई भी आईसी है, स्विचिंग आईसी है, कंट्रोल आईसी है। और जो आपको ये मैंने इसमें बताई ना टीडीए वाली, टीडीए आईसी, तो सेम यही काम करती है इसमें, ये भी सेम यही काम है इसका। अब यहाँ से देखा आपने 5 वोल्ट आए स्विचिंग के लिए और निकाले कितने इसने 12, 15, 16, जो हमारे इस कैपेसिटर पे बन रहे हैं और जो हमें रिले चलाने के लिए कंफर्टेबल वोल्ट होते हैं, ये उसी हिसाब से वो वोल्ट निकालती है। समझ गए आप दोस्तों? जैसे जैसे इस पे जितना सिग्नल जो आता जाएगा, इसका हमें आगे रिक्वायरमेंट है यूज करने के लिए, उतने सिग्नल हम यूज कर लेंगे। अगर इस साइड से जितने सिग्नल हम खाली छोड़ेंगे वो साइड कोई वर्क नहीं करेगा, जिस साइड हम सिग्नल जाएंगे उसी साइड हमारे वोल्टेज आउटपुट करेगी। तो दोस्तों I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो, समझ में आई होगी। दोस्तों कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।